नमस्कार मैं हूँ कवीता मिश्रा और स्वागत आपका हमारे चैनल एवर न्यूस ट्रीवी में रुख करते हैं दिनबर की बड़ी खबरों की तरब प्रधानमंत्री नरेंद्री मोदी ने जेवर एरपोर्ट का किया शिलन्यास इस मौके पर उपस्तित जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जेवर अब अंतरराश्ट्रे पेटल पर आ गया है और इसका लाब यूपी की जनता के साथ दिल्ली एंसियार को भी मिलेगा दिल्ली सरकार ने बढ़ते प्रदूशन को देखते हुए आज से कंस्ट्रक्शन का काम रोकने का एलान किया है वही सीयम अर्विन केजी वाल ने कहा कि हम श्रमिको को उनके नियूंतम वेतम के अनुसार नुआफ्णा देंगे इसके तेख श्रमिको के बैंक खातू में पांच-पांच हजार रोपे जमा करने का आदेश दिया गया है उत्रप्रदेश में आगामी विधानसवा चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी और आमाद्मी पार्टी के बीच गढ़ बंदन हो सकता है समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव और आप सांसथ संजे सिंग के बीच मुलाकात के बाद ये अटकले लगाई जा रहे है पिसान नेता राकेश टिकेट ने संसथ के शीत सत्र से पहले दिन ट्रेक्टर रेले निकालने का एलान किया है प्रवक्ता राकेश टिकेट ने कहा कि 29 नवंबर को शीत सत्र के पहले दिन हजार लोग साथ ट्रेक्टर लेकर संसथ के और पूच करेंगे आप विदायक रागव चड़ा की अध्यक्षिता वाली दिल्ली विदानसवा की शांती और सदभाव समेती ने बॉलिवूड अभी नेतरी कंगना रनौत को समन किया है कंगना को 6 दिसंबर को समीती के सामने पेश होने के लिए कहा गया है सिक समाज पर की गई अप्रिय और अपमान जरक टिपनी को लेकर ये समन जारी किया गया है दिल्ली मेट्रों ने दिल्ली वासियों को एक बड़ा तौफा देते हुए 57 किलोमेटर लंबी पिंक लाइन पर चालक रेड ट्रेन परीचालन शुरू कर दिया है त्रिपूरा निकाय चुनाव को लेकर बवार सुप्रीम कोट का आदेश मौकें पर भेजी जाएं बी एस एफ की दो टी में करनाटक के स्टेम मेडिकल कॉलेज में 76-76 कॉर्णा पॉजिटिव फ्रसाशन ने दो होस्टल किये सी देश में 25 गंटों में कोरोणा के 9149 मामले सामने आये हैं वहीं 390 से जादा लोगों की मृत्ति हुई है शुश्मिता सेंस टारर आरे सीरीज अपने दूसरे सीजन के साथ लोट रही है सीरीज के निरमताओं ने उसका ट्रेलर रिलीस कर दिया है आरे सीजन 2 दस दिसंबर को OTT प्लाटफॉर्म डिजनी प्लस होस्टार पर आ रही है बुलिटिन में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें A1 News TV